करनाचक विधान परिशद में मंगलवार को जम कर हंगामा हुआ बवाल इतना बढ़ गया कि कॉंग्रेस से कुछ MLC चेर्मेन प्रताप चंद्रशेटी के आसन तक पहुँच गए इन लोगों ने चेर्मेन को खीच कर कुर्सी से नीचे उतार दिया और धक्का मुक्की की इसके बाद कुछ विधान परिशद सदस्यों ने चेर्मेन को कॉंग्रेस MLC से चुड़ाया आपको बता दें कि गोरक्षा कानून पर विधान परिशद में चर्चा होनी थी इस दोरान वहां बवाल हो गया बाद में कॉंग्रेस के सभी MLC को सदन से बाहर निकाल दिया गया कॉंग्रेस के विधान परिशद सदस्यों ने इस कानून के विरोध में नारे बाजी भी की कॉंग्रेस के MLC प्रकाश राठोड ने हंगामे पर कहा कि सदन की कारवाई नहीं चल रही थी इसके बावजूद भाजपा और जनता दल सेकिलर ने चेर्मेन को गैर कानूनी धंग से उनकी कुर्सी पर बिठाये था ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि भाजपा ऐसी असमयधानिक चीजे कर रही है कॉंग्रेस ने चेर्मेन को आसंदी से उतरने को कहा उनके नहीं उठने पर हमें उन्हें उठाना पड़ा क्योंकि वे गैर कानूनी धंग से बैठे हुए थे बता दे कि करनाटक विधान परिशद में करनाटक मवेशी वद रोक थाम और संरक्षन विदेहक 2020 विदेहक पर चर्चा होनी थी ये बिल 9 December को ही विधान सबहा में पारित हो चुका है, बहावी Congress के विधायकों ने इस विदेहक को लेकर जम कर हंगामा किया था Congress से कुछ सदश्यों ने विधान सबहा का वहिश्चार भी किया था, हलाकि इस पर चर्चा नहीं हो सकी थी करनाचक के कॉंग्रेस नेदाओं का कहना है कि राज्य में गो हत्या पर रोक लगाने वाला कानून लाना सही नहीं होगा इस कानून के आने के बाद से अल्प संख्यकों पर हमले बढ़ जाएंगे कर देदा से अहीं होगा कि झाला के लोगाने स।ल में ठामाजे राजमे खर रोगाने शवा़क उस्यक基本 अल्पर्व जेुने बढ़ ऑे एंस ligandशा ने चाने गगाने बढ़ जामा zweiten झाल झाल ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बेल आइकन को ख्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें घंने वाल जोती गाल